आज पूरी दुनिया उत्सुकता के साथ 22 जनवरी के आईतिहासी छण का इंतजार कर रही है ऐसे में अयोध्या वासियों में ये उत्सा ये उमंग बहुत स्वाभाविक है भारत की मिट्टी के कनकान और भारत के जन जन का मैं पुजारी हूँ और मैं भी आपकी तरह उत्नाही उत्सुक हूँ हम सभी का ये उत्सा ये उमंग थोड़ी देर पहले अयोध्या की सडकों पर भी पूरी तरह नगर आ रहा था ऐसा लगता था कि पूरी अयोध्या नगरी ही सडक पर उतराई हो इस प्यार इस आशिरवात के लिए मैं आप सभी का रजय सा आभार व्यक्त करता हूं मेरे साथ बोलिये सियावर राम चंद्र की उत्तर प्रदेश की गवर्नर आनंदि बेन पतेल यहां के लोकप्रिय मुख मंत्री योगी आदित्यनाच जी मंत्री मंडल में मेरे सहयोगी जोतिरादित्य जी अस्वीदी वैश्णव जी बिके सी जी उत्तर प्रदेश के डेप्यूटी सी एम केश्व प्रसाद मौर्य जी ब्रिजेश पाठक जी यूपी सरकार के अन्य मंत्री गाण सभी साउसद और विदाईग्ण और विशाल संख्य में आए मेरे परिवार जनों देश के इतिहास में तीस दिसम्बर की ये तारीक बहुत ही आइतिहासिक रही है आजके ही दिन 1943 में नेताजी सुभाच चंद्र बोज ने अंडमान में जन्दा फैरा कर भारत की आजादी का जैगोश किया था आजादी के अंदोलन से जुड़े ऐसे पावन दिवस पर आज हम आजादी के अम्रित काल के संकल्प को आगे बढ़ा रहे हैं आज विक्षिद भारत के निर्मान को गती देने के अभियान को अयोध्यान नगरी से नई उर्जा मिल रही है आज यहाँ 15,000 करोड रुपे से अधिक के विकास कारियों का स्चलान्यास और लोकारपन हुआ है इंफ्रास्ट्रक्टर से जुड़े ये काम आधुनिक अयोध्या को देश के नक्से पर फिर से गवरव के साथ स्थापित करेंगे कोरोणा जैसी वैस्विक महामारी के बीच ये कारिया अयोध्यावासियों के अथक परिश्रम का परणाम है मैं सभी अवध्यावासियों को इन परियोजनाओं के लिए अनेक अनेक बधाई देता हूँ मेरे परिवार जनो दुनिया में कोई भी देश हो अगर उसे विकास की नई उचाई पर पहुंचना है तो उसे अपनी विरासत को समालना ही होगा हमारी विरासत हमें प्रेरा देती हैं हमें सही मार्ग दिखाती है इसलिए आज का भारत पुरातन और नूतन दोनों को आत्मसाथ करते हुए आगे बढ़ रहा है एक समय था जब यहीं आयोध्या में राम लला टेंट में बिराजमान थे आज पक्का घर सिर्फ राम लला कोई नहीं बल्कि पक्का घर देश के चार करोड गरीबों को भी मिला है आज भारत अपने तिर्फों को भी समार रहा है तो वहीं डिजिटल टेक्लोलोजी की दुनिया में भी हमारा देश चाया हुआ है आज भारत काशी विश्वनात धाम के पुननिर्मार के साथ ही देश में तीस हजार से जादा पंचयद भवन भी बनवा रहा है आज देश में सिपकेदार धाम का पनुर्दारी नहीं हुआ है बलकि 315 से जादा नए मेडिकल कॉलेग भी बने है आज देश में महाकाल महालोग का निर्मारी नहीं हुआ है बलकि हर गर जल पहुँचाने के लिए पानी की दो लाग से जादा तंकिया भी बनवाई है हम चान, सूरच और समुद्र की गहराईयों के भी नाप रहे है तो अपनी पवरानिक मुर्तियों को भी रिकॉर्ड संख्या में भारत वापिस ला रहे है आज के भारत का मिजाज यहां अयोध्या में स्पष्ट दिखता है आज यहां प्रगति का उत्सव है तो कुछ दिन बाद यहां परंपरा का उत्सव भी होगा आज यहां विकास की भव्यता दिख रही है तो कुछ दिनों बाद यहां विरासत की भव्यता और दिव्यता दिखने वाली है यही तो भारत है विकास और विरासत की यही साजा ताकत भारत को 21 सभी में सबसे आगे ले जाएगी मेरे परिवार दिनों प्राचिन कान में अयोध्या नगरी कैसी थी इसका वर्णन खुद महर्शी वालमी की जिने विस्तार से किया है उन्होंने लिखा है कोसलो नाम मुदितह स्भीतो जनपदो महान निविष्ट सर्यू तिवे प्रभूत धन धान्यवान अर्थात वालमीज बताते हैं कि महान अयोध्यापुरी धन धान्य से परिपूर्ण थी सम्रुद्धी के सिखर पर थी और आनन से भरी हुई थी यानि अयोध्या में विज्ञान और बैराग्यतो थाई उसका वैभव भी शिखर पर था अयोध्यान नगरी की उसी पुरातन पहचान को हमें आधुनिक ताग से जोड़कर वापिस लाना है साथियों आने वाले समय में अयोध्यान नगरी अवद छेत्र ही नहीं बलकि पूरे यूपी के विकास को ये हमारी अयोध्या दिशा देने वाली है अयोध्या में स्री राम का भव्य मंदिर बनने के बाद यहां आने वाले लोगों की संख्या में बहुत बड़ी वृद्धी होगी इसे ध्यान में रखते हुए हमारी सरकार अयोध्या में हजारों करोड रुप्यों के विकास कार्य करा रही है अयोध्या को स्मार्ट बना रही है आज अयोध्या में सडकों का चौड़ी करन हो रहा है नए फुटबात बन रहे हैं आज अयोध्या में नए फ्लाइवर बन रहे हैं नए पूल बन रहे हैं अयोध्या को आसपास के जीलों से जोडने के लिए भी याता यात के साधनों को सुधारा जा रहा है साथियों आज मुझे आयोध्या धाम एरपोट और आयोध्या धाम रेलवे स्टेशन का लोकार्पन करने का सवभाग ये मिला है मुझे खुसी है कि आयोध्या एरपोट का नाम महर्ची वालमिकी के नाम पर रखा गया है महर्ची वालमिकी ने हमें रामायन के माध्यम से प्रभू स्री राम के कृतित्व से परिचित करवाया महर्ची वालमिकी लिए प्रभू स्री राम ने कहा था तुम त्रिकाल दर्शी मुनिनाथा तुम त्रिकाल दर्शी मुनिनाथा विश्व बदर जिमी तुम्रे हाथा अर्थाथ हे मुनिनाथ आप तुम त्रिकाल दर्शी हैं संपुन अभिश्व आपके लिए हथेली पर रखे हुए बेर के समान है ऐसे त्रिकाल दर्शी महर्ची वालमिकीजी के नाम पर अयोध्या धाम एरपोर्ट का नाम इस एरपोर्ट में आने वाले हर्यात्री को धन्य करेगा महर्ची वालमिकी द्वारा रचीत रामायान वो ज्यान मार्ग है जो हमें प्रभूश्री राम से जोडती है आदुनिक भारत में महर्ची वालमिकी इंट्रनेशनल एरपोर्ट अयोध्यादाम हमें दिव्य भव्य नव्य राम मंदिर से जोड़ेगा जो ये नया एरपोर्ट बना है उसकी चमता हर साल दस लाग आत्रियों को सेवा करने की चमता है जब इस एरपोर्ट के दूसरे तरव का काम भी पुरा हो जाएगा तो महरत्वी वालमी की इंट्रनेशनल एरपोर्ट पर हर साल साथ लाग आत्रियों को सेवा करने की चमता है स्टेशन का पूरा विकाथ होने के बाद अयोध्या धाम रेल्वे स्टेशन पर हर रोज साथ हजार लोग आ जा सकेंगे साथियों एरपोर्ट रेल्वे स्टेशनों के अलावा आज यहां अनेक पथों का मार्गों का भी लोकारपन हुआ है रामपत, भक्तीपत, धर्मपत और स्री राम जन्म भूमीपत से आवाजाई और सुगम होगी अयोध्या में आज ही कार पार्किंग स्थलों का लोकारपन किया गया है नए मेडिकल कॉलेज से हां आरोग्य की सुविदाओं को और विस्तार मिलेगा सर्यूजी की निर्मलता बनी रहे इसके लिए भी डबल इंजिन सरकार पूरी तना समर्पी था है सर्यूजी में गिरने वाले दुसीत पानी को रोकने के लिए भी काम शुरू हुआ है राम की पैड़ी को एक नया स्वरूप दिया गया है सर्यू के किनारे नए नए घाटों का विकास हो रहा है यहां के सभी प्राचिन कुंडों का पुनरुदार भी किया जा रहा है लता मंगिस कर चौक हो या राम कतास्तल ये अयोध्या की पहतान बढ़ा रहे है अयोध्या में बनने जा रही नई टाउन सिप यहां के लोगों का जीवन और आसान बढ़ाएगी विकास के इनकारियों से अयोध्या में रोजगार और स्वरोजगार के नए आउसर भी बनेंगे इससे यहां के टेक्सी वाले रिक्सा वाले होटल वाले धाबे वाले प्रसाद वाले फूल बेचने वाले पूजा का सामगरी बेचने वाले हमारे छोटे मोटे दुकांदार भाई सभी की आय बढ़ेगी मेरे परिवार जनो आज यहां आदुनिक रेलिवे के निर्मार की तरफ एक और बड़ा कदम देशने उठाया है बंदे भारत और नमो भारत के बाद आज एक और आदुनिक ट्रेन बेच को मिली है इस नई ट्रेन सिरीज का नाम अमरिद भारत ट्रेन रखा गया है बंदे भारत नमो भारत और अमरुद भारत ट्रेनों की यह त्री शक्ति भारतियर रेलिवे का काया कल्प करने जा रही है इससे बड़ी खुशी के बाद क्या हो सकती है कि पहली अमरुद भारत ट्रेन अयोद्या से गुजर रही है बिल्ली दरबंगा अमरुद भारत एक्स्प्रेस ट्रेन बिल्ली यूपी बिहार के लोगों की यात्रा को आधुनिक बनाएगी इससे बिहार के लोगों के लिए वग्द राम मंदिर में विराजने जा रहे हैं राम लला के दर्सन को और सुगम बनाएगी ये आधुनिक अमरुद भारत एक्स्प्रेस ट्रेन विशेद रुप्ते हमारे गरीब परिवार हमारे स्रमिश साथ्यों को बहुत मदद करेगी स्री राम चरित मानस में गोच्वामी तुल्सिदाजी ने कहा है परहित सरीस दर्म नहीं भाई पर पीड़ा सम नहीं अदमाई अर्थात दूसरों की सेवा करने से बड़ा और कोई धर्मा कोई और करतब्य नहीं है आधुनिक अमरुद भारत एक गरीब की सेवा इसी भावना से ही शुरू की गई है जो लोग अपने काम के कारण अक्सल लंबी दूरी का सफर करते हैं जिनकी उतनी आमद्ली नहीं है वे भी आधुनिक सुविधाओं और आराम दायक सफर के हकदार है गरीब के जीवन की भी गरीबा है इसी दे के साथ इन ट्रेनों को डिजाइन किया गया है आज ही पस्चिम मंगाल और करनाटका के साथ्यों को भी उनके राज्य की पहली अमरिद भारत एक्सप्रेस ट्रेन मिली है मैं इन राज्यों को भी अमरिद भारत ट्रेनों की बधाई दिऊंगा मेरे परिवार जनों विकास और विरासत को जोडने में बंदे भारत एक्सप्रेस बहुत बड़ी भूमी का निभा रही है देश की पहली बंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन कांची के लिए चली थी आज देश के 34 रूट पर बंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेने चल रही है कांची वैश्णो देवी के लिए कट्रा उज्जेइन पुषकर तिरुपती शिरडी अमरिसर मदुरई आस्ता के ऐसे हर बड़े केंद्रों को बंदे भारत जोड रही है इसी कड़ी में आज अयोध्या को भी बंदे भारत ट्रेन का उपहार मिला है आज अयोध्या धाम जंक्षन आनंद विहार बंदे भारत शुरू की गई है इसके अलावा आज कट्रा से दिल्ली, अमरिसर से दिल्ली, कोईम टूर बैंगलूरू, मैंगलूरू मडगाउं, जालना मुंबई इन शैरों की बीज भी बंदे भारत की नई सेवाएं शुरू ही है बंदे भारत में गती भी है, बंदे मारत में आदुनिक्ता भी है और बंदे भारत में आत्मन निर्भर भारत का गर्ब भी है बहुत ही कम समय में बंदे भारत से डेड़ करोड से अधिक यातरी सफर कर चुके है विशेश तोर पर युवापीडी को ये ट्रेन बहुत पसंद आ रही है साथियों, हमारे देश में प्राचिन काल से ही तिर्थी यात्राओं का अपना महत्वर रहा है अपना गव्रव शाली इतिहात रहा है बद्री विशाल से सेतु बंद रामे स्वरम की यात्रा गंगोत्री से गंगा सागर की यात्रा द्वार का दिश से जगनात्पुरी की यात्रा द्वादर्स जोतिलिंग की यात्रा चार धामों की यात्रा कैलास मानसरोबर यात्रा कावर यात्रा शक्ति पीठों की यात्रा पंडरपुर यात्रा आज भी भारत के कौने कौने में कोई न कोई यात्रा निकलती रहती है लोग आस्था के साथ उनसे जुडते रहते हैं तमिल्नाडु में भी कई यात्राएं प्रसिद्ध हैं सिवस्थल पाद यात्री रही मुरुगनंको कावडी यात्री रही वैश्णाव तिरुपपदी यात्री रही अस्मन तिरुत्तल यात्री रही केरला में सबरीमाला यात्रा हो आंद्र तेलंगना में मेदाराम में समक्का और सरक्का की यात्रा हो नागोबा यात्रा इनमें ल बहुत कम लोगों को पता होगा कि केरला में बगवान राम और उनके भाईयों भरत लक्ष्मर और सत्रुग्र के दाम की भी यात्रा होती है यह यात्रा नालंबम यात्रा के नाम से जानी जाती है इसके अलावा देश पे कितनी ही परिक्रबाएं भी जारी रही है गोवर्दन परिक्रमा, पंचकोशी परिक्रमा, चोरासी कोशी परिक्रमा, ऐसी यात्राओं और परिक्रमाओं से हर बक्त का इस्वर के प्रती जुड़ाओं और मजबूत होता है, बहुत दर्में भगवान मुद्ध से जुड़े सनों, गया, लुंबिनी, कपिल वस्तू, सारनाथ, पंची नगर की यात्राएं होती है, राजगीर बिहार में बद्ध यनुयायों की परिक्रमा होती है, जैंदर्मे में पावागर्ण, समेच्छिक्रजी, पालितना, कहिलाज की आत्रा हो, शीखों के लिए पंच तक्त यात्रा और गुरुदाम यात्रा हो, अरुना चल प्र देश बन में सद्यों से हो रही इन यात्राओं के लिए वैसा ही समुचित इंतजाम भी किये जाते हैं अब आयोध्या में हो रहे यह निर्मान कारिय यहां आने वाले हर राम वक्त के लिए आयोध्या धाम की यात्रा को बगवान के दर्षन को और आसान बनाएंगे साथियों ये एतिहासिक छान बहुत भाग्य से हम सभी के जीवन में आया है हमें देश के लिए नवसंकल्प लेना है खुद को नई उर्जा से भरना है इसके लिए 22 जनवरी को आप सभी अपने घरों में मैं पूरे देश के 140 करोर देश वासियों को अयोध्या की पवित्र भूमी से प्रांथना कर रहा हूं अयोध्या की प्रभुराम की नगरी से प्रांथना कर रहा हूं मैं 140 करोर देश वासियों को हाथ जोड करके प्रांथना कर रहा हूं कि आप 22 जनवरी को जब अविध्या में प्रभुराम बिराजमान हो अपने घरों में भी स्री राम जोती जलाएं दिपावली मनाएं 22 जनवरी की शाम पूरे हिंदुस्तान में जगमग जगमग होनी चाहिए लेकिन साथ ही मेरे सभी देश वासियों से एक कर्बद्द प्रांथना और भी है हर किसी की इच्छा है कि 22 जनवरी को होने वाले आयोजन का साच्छी बनने के लिए वो स्वयम आयोध्या आएं लेकिन आप भी जानते हैं कि हर किसी का आना सम्भव नहीं है अयोध्या में सबका पहुंतना बहुत मुश्किल है और इसलिए सभी राम भक्तों को देश भर के राम भक्तों को उत्तर प्रदेश के विशेश करके राम भक्तों को मेरा हाथ जोड़ करके प्रणाम के साथ प्रार्तना है मेरा आग्रह है कि 22 जनवरी को एक बार वीधी फुर्वक कारकम हो जाने के बाद 23 तारी के बाद अपनी सुविता के अनुसार वो अयोध्या आएं अयोध्या आने का मन 22 तारी को न बनाएं प्रभु राम जी को तकलीव हो ऐसा हम भक्त कभी कर नहीं सकते हैं प्रभु राम जी पधार रहे तो हम भी कुछ दिन इंतजार करें साड़े 500 साल इंतजार किया है कुछ दिन और इंतजार की लिए और इसलिए सुरक्षा की लिहाद से व्यवस्ता के लिहाद से मेरी आप सबसे बार बार प्रार्थना है कि कृपा करके क्योंकि आप प्रभु राम के दर्शान अयो द्याका नव्य भव्य दिव्य मंदिर आने वाली सदियों तक दर्शन के लिए उपलब्द है आप जन्रवरी में आए फरवरी में आए मार्च में आए एक साल के बाद आए दो साल के बाद आए मंदिर है और इसलिए बाद जन्रवरी को यहां पहुंचने के लिए बिड़भार करने से आप बचिये ताकि यहां जो व्यवस्ता है मंदिर के जो व्यवस्तापक लोग हैं मंदिर का जो ट्रस्ट है हमें इतना पवित्र काम उन्होंने किया है इतनी महनत करके किया है पिछले तीन चार साल से दिन रात काम किया है उनको हमारी तरफ से कोई तकलिफ नहीं होनी चाहिए और इसलिए मैं बार बार आगर करता हूँ कि 22 को यहां पहुंचने का प्रयास हम न करे कुछी लोगों को निमंत्रन गया है वे लोग आएंगे और 23 के बाद सारे देश वास्यों के लिए आना बड़ा सरल हो जाएगा साथ्यों आज मेरा एक आगर मेरे अयोध्या के भाई बेहनों से आपको देश और दुनिया के अंगिनत अतिजियों के लिए तयार होना है अब देश दुनिया के लोग लगातार हर रोज अयोध्या आते रहेंगे लाखो की तादाद में लोग आने वाजे हैं अपनी अपनी सुविधा से आएंगे को एक साल में आएगा दो साल में आएगा दस साल में आएगा लेकिं लाखों लोग आएंगे और ये सिल्सिला अब अनंतकाल तक चलेगा अनंतकाल तक चलेगा इसलिए अयोध्यावासियों को आपको भी एक संकल्प लेना है और ये संकल्प है अयोध्यान नगर को बारत का सबसे स्वच्छ शहर बनाने का कि ये स्वच्छ अयोध्या ये अयोध्यावासियों की जिम्मेदारी है और इसके लिए हमें मिलकर हर कदम उठाना है कि मैं आज कि देश के सभी तिर्थ छेत्रों और मंदिरों से अपना आग्रद हो रहाऊंगा कि देश भर के लोगा से मेरी प्रातना है बद्र राम मंदिर के दिनवार के निमित एक सप्ता पहले चौदा जनवरी मकर संक्रांति के दिन से पूरे देश के छोटे मोटे सब तीर्थ स्तलों पर स्वच्छता का एक बहुत बड़ा भ्यान चलाया जाना चाहिए हर मंदिर हिंदुस्तान के हर कोने में हमें उसकी सफाई का भ्यान मकर संक्रांति 14 जनवरी से 22 जनवरी तब हमें चलाना चाहिए प्रभु राम पुरे देश के है और प्रभु राम ती जवार है तो हमारा एक भी मंदिर हमारा एक भी तिर्थ खेत्र उसक्या और उसके परिशर के इलाके का अस्वच्छ नहीं होना चाहिए गंदगी नहीं हो चाहिए साथियों अपसे कुछ देर पहले मुझे एयोध्यान नंगिरी में ही एक और सवभा के प्राप्त हुआ है आज मुझे खुसी है यह बताते हुए कि उजवला गैस कनेक्शन की दस करोड़ भी लाबारती बहन के गर मुझे जांकर के चाए पिने का मोका विला जब एक मैं दोजार सोला को हमने यूपी के बलिया से उजवला योजना शुरू की थी तो कोई कलपना भी नहीं कर सकता था कि ये योजना सफलता की इस उन्चाई पर पहुँचेगी इस योजना ने करोड़ों परिवारों का करोड़ों माता और बहनों का जीवन हमेशा के लिए बदल दिया है उन्हें लकड़ी के दुए से मुक्ति दिलाई है साथियों हमारे देश में गैस कनेक्शन देने का काम साथ सत्तर साल पहले शुरू किया गया था साथ और छे साथ दसक पहले लेकिन 2014 तक हालत ये थी कि 50-55 सार में सिरफ 14 करोड गैस कनेक्शन ही दिये जा चुके थे याने 5 दसक में 14 करोड जबकि हमारी सरकार ने एक दसक में 18 करोड नए गैस कनेक्शन दिये हैं और इस 18 करोड में 10 करोड गैस कनेक्शन मुक्त में दिये गए हैं उजवला योजना के तहट दिये गए हैं जब गरीब की सेवा की भावना हो जम नियत नेक हो तो इसी तरह से काम होता है इसी तरह के नतीजे मिलते हैं आज कल कुछ लोग मुझे पूछते हैं कि मोदी की गारंटी में इतनी ताकत क्यों है मोदी की गारंटी में इतनी ताकत इसलिए है क्योंकि मोदी जो कहता है वो करके ले के लिए जीवन खपा देता है मोदी की गारंटी पराज देश को इसलिए भरोसा है क्योंकि मोदी जो गारंटी देता है उसे पूरा करने के लिए दिन रात एक कर देता है यह अयोध्या नगरी भी तो इसकी साक्षी है और मैं आज अयोध्या के लोगों को फिर से विस्वाद दूँगा कि इस प्रवित्र धाम के विकास में हम कोई कोर कसर बाकी नहीं चोड़ेंगे श्री राम हम सभी पर आशिरवाद रखे इसी कामरा के साथ अपनी वाणी को विराम देता हूँ प्रभु स्री राम के चरणों में प्रडाम करता हूँ और आप सब को विकास कारियों की बहदाई देता हूँ मेरे साथ बोलिए सियावर राम चंदर की सियावर राम चंदर की सियावर राम चंदर की हाव